हेलो एवरीवन, इस वीडियो में हम बात करें Icai के बच्चों के लिए, Ca के बच्चों के लिए। इस वीडियो में मैं आपको लॉ और BCR के आंसर शीट का दिखाऊंगा टॉपर का। वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली है बच्चों के लिए। और चैनल पर नए तो आपसे हम्बल रिक्वेस्ट रहेगी, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन जरूर करिएगा। ये चैनल आपके लिए फर्दर अपडेट्स, नोटिफिकेशन, स्ट्रैटेजी और नई चीज़ ला करके देने की सबसे पहले कोशिश करता है। यहाँ पर आप देख सकते हैं बच्चे का 60 आउट ऑफ 56 आया है लॉ के पेपर में। BCR में भी वैसे ही आया है, टोटल 86 मार्क्स आए हैं। इतना अच्छा मार्क्स आपको भी जरूर आना चाहिए आपकी लॉ के एग्जामिनेशन में। देख सकते हैं ये जो टिक द टिक होता है, यहाँ पर आपको टिक कर देना जो आप क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करेंगे, और Icai आपको यहाँ पर मार्क्स देता है। ठीक है, आइए नीचे देखते हैं कि कैसे बच्चे को मार्क्स मिला है। ऊपर में आपको अपना फॉर्मेलिटी कर लेना है, फाउंडेशन जो भी आपका नाम है सारा कुछ लॉ बी सी आर लिख लेना है, रोल नंबर लिख लेना है। अगर कोई एक्स्ट्रा पेज लेंगे तो वो भी लिख लेना है। बाकी आपको अपना एग्जामिनेशन एकदम ऑन टाइम करना होगा। 3 घंटे का पेपर है तो कोशिश करिएगा टू एंड हाफ आवर में ख़त्म कर लेना है, ताकि हाफ आवर आप पूरा पेपर को रिव्यू कर सके, पढ़ सके। ठीक है, आइए नीचे देखते हैं बच्चे ने कैसे क्वेश्चंस को अटेम्प्ट किया है, कैसे लिखने का तरीका क्या रहा है बच्चा का, ताकि आपको भी इससे कुछ सीखने को मिल जाए। बच्चे ने एकदम सेक्शन बी के साथ शुरू किया। आप किसी भी तरीके से शुरू कर सकते हो, चाहो सेक्शन बी या सेक्शन ए, जिस तरीके से आप चाहो शुरू कर सकते हो, पर इन टाइम कोशिश करना कि आपका टाइम पे पेपर हो। टाइम बहुत मैटर करता है एग्जामिनेशन का लॉ के लिए, क्योंकि लेंदी क्वेश्चंस होता है और जो भी क्वेश्चंस लिखने का, जो भी क्वेश्चन आपको मिलेगा उसको पॉइंट टू पॉइंट आंसर देने की कोशिश करना। लॉ का पेपर है, आर्ट्स का पेपर नहीं है कि कुछ भी भर दिए, ऐसे उसी में मार्क्स देगा आपको जो करेक्ट आंसर लिखेगा। कुछ भी लिख के आओगे मार्क्स नहीं मिलेगा। Icai ने आपका नाम पूछा तो आपको अपना नाम बताना होगा, आपको अपना घर नहीं बताना है। आइए यहाँ पर देख सकते हैं बच्चे ने अपना क्वेश्चन पूछा, बहुत ही अच्छा से गैप के साथ हैंडराइटिंग साफ सुथरा रखते हुए Icai ने जो क्वेश्चन पूछा एकदम टू द पॉइंट आंसर दिया है। पॉइंट में आंसर लिखने की कोशिश करिएगा, अगर पॉइंट का आंसर में क्या होता है कि Icai को चेक करने में भी ईजी होगा। और बच्चे ने देख सकते हैं कितने खूबसूरती के साथ सेक्शन ए क्वेश्चन ए का, सेक्शन बी का क्वेश्चन ए सेवन ए पहले उठाया। आप कहीं से भी उठा के लिख सकते हो, जो आपको ईजी लग रहा है वो आराम से लिखो। पॉइंट बाय पॉइंट लिखा है। देखो बच्चे ने आंसर Icai को लगा कि हाँ जो चाहिए उसको वो मिल गया, आंसर टिक किया, एक मार्क्स मिल गया, जो चाहिए था उसको मिला। और बच्चे ने क्या किया, यहाँ पर आप देख सकते हो कितने अच्छे से अंडरलाइनिंग कर दिया है। आपको भी ये काम करना चाहिए, इससे आपको क्या होगा, Icai को लगेगा कि जो आंसर उसको चाहिए उतना पढ़ना नहीं पड़ रहा है, सीधा उसको जो चीज़ की पॉइंट उसको वो देखा, मार्क्स किया, टिक किया, आंसर एक मार्क्स दे दिया। तो एक टॉपर का ये सब निशानी होता है, ये सब आपको भी करना चाहिए, आपका पेपर थोड़ा अच्छा दिखेगा। आइए नीचे देख सकते हैं कितने अच्छे से पेपर को उसने शो किया। 8 मार्क्स का क्वेश्चन था, 8 या 6 मार्क्स का क्वेश्चन था, एकदम लेंदी थोड़ा बना करके लिखा, हाफ पेज में उसने कंप्लीट किया। समरी भी दिया, आप समरी भी दे सकते हैं। पूरा आंसर को लिख करने के बाद एक समराइज कुछ कर दीजिए थोड़ा सा पैराग्राफ में, उसके बारे में बता दीजिए कि, कि मैं आपको क्या बताना चाह रहा हूँ, तो उससे आपका क्वेश्चन का जो आंसर रहेगा वो थोड़ा अच्छा पेपर प्रेजेंट होगा। फिर उसका नेक्स्ट पेपर बच्चा ने अटेम्प्ट किया, नेक्स्ट क्वेश्चन अटेम्प्ट किया, टोटल 40 पेज लगा है बच्चों का, मतलब 40 मतलब 20 पेज से अबव लगा है। आपका भी लग सकता है अगर आप इस तरीके से लिखोगे तो।
तो इस तरीके से ज़रूर लिखिएगा जिस तरीके से बच्चा ने लिखा। अब क्वेश्चंस तो मैच नहीं करेगा, पर हाँ लिखने का तरीका अगर आप मैच करवा दोगे और सही लिख करके आओगे तो आपको मार्क्स मिलेगा। लॉ के बच्चे, मैं आपको बोलना चाहूँगा कि लॉ में बहुत बच्चे फेल करते हैं। लॉ ही एक ऐसा पेपर है जो बहुत बच्चों को फेल करवा देता है। लॉ और मैथ्स, आप अकाउंट्स में पास कर जाओगे, इंग्लिश में पास कर जाओगे, बी सी आर बी सी के सब में पास कर जाओगे। लॉ और मैथ्स में फेल होने का hundred out of ninety eight percent chance होता है। इसीलिए मैं बोलूँगा इस पेपर के साथ मजाक मत लेना। फिर आगे देख सकते हैं, क्योंकि ये नया पेपर है, आप कभी पढ़े नहीं हो, ट्वेल्थ के बाद आके सीधा लॉ पढ़ रहे हो, आपसे नहीं हो पाएगा अगर आप एट द मोमेंट छः महीना तक अगर आप लॉ नहीं पढ़ा है तो। आइए देख सकते हैं बच्चे ने कितने अच्छे से पॉइंट टू पॉइंट आंसर किया, ज़्यादा इधर उधर का सोचा नहीं, ज़्यादा चीज़ चास नहीं किया, सीधा आंसर टू आंसर बच्चे ने लिखा है। कितने अच्छे से बॉक्स बना करके बच्चे ने आंसर को रिप्रेजेंट किया है। फिर हर कुछ का बच्चे ने समरी, समरी भी दिया, आप भी समरी दीजिएगा, आपको लगेगा कि हाँ समरी देने से अच्छा मार्क्स मिल सकता है। देखिए Icai का मार्क्स देने का तरीका A plus B four plus three is equal to seven, एकदम सात मार्क्स का क्वेश्चन था, सात मार्क्स बच्चे को मिल गया। इस तरीके से रिप्रेजेंट करिएगा तो कहीं ना कहीं मान लीजिए अगर आईसी को लगेगा कि टीचर के मन में अगर कोई दिक्कत नहीं होगा, लगेगा कि हाँ बच्चा ने कम से कम कोशिश किया है, तो आपको मार्क्स दे देगा। पर आपने कोशिश तक नहीं करोगे तो मार्क्स नहीं मिलेगा, क्योंकि Icai बहुत ये सब चेक करता है। अगर डायग्राम आएगा, कुछ ऐसा डायग्राम, तो डायग्राम बनाइएगा ऐसे, ट्रू फॉल्स आएगा तो वन वर्ड आंसर आएगा, वन वर्ड लिखिएगा, आपको ऐसे मार्क्स देगा, आराम से देगा। समरी आएगा, समरी लिखेगा। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन जो है एजुकेशन ऑफ डिसेबल्ड, तो उसमें आपको पैराग्राफ जैसा लिखना है तो पैराग्राफ जैसा लिखेगा। बच्चे ने पूरे अच्छे से देखिए जितना पैराग्राफ पूरा लिखा उसमें अंडरलाइन पूरा अच्छे से किया, ताकि Icai को जो की पॉइंट चाहिए वो उसको आराम से मिल जाए, उसको मार्क्स मिल जाए। A B C two plus three plus two is equal to seven marks उसको मिल गया। आइए नीचे देखते हैं। उसके बाद जो क्वेश्चन हम लोग देखने को मिल रहा है टेन ए, टेन ए में भी बच्चों ने कितने अच्छे से अपने आंसर को प्रेजेंट किया है। और सिर्फ ब्लैक पेन यूज़ करिएगा, बॉल पेन ब्लू का यूज़ मत करिएगा, नहीं तो Icai आपका मार्क्स काट देगा और आपका शायद कॉपी रिजेक्ट भी हो सकता है, क्योंकि ब्लू पेन अलाउ नहीं है एग्जामिनेशन हॉल में। और किसी भी टाइप का रिलीजियस कुछ यूज़ मत करिएगा, कृष्ण भगवान का नाम या फिर रॉड, गॉड, लॉर्ड, अल्लाह, ये सब कुछ मत लिखिएगा। सिंपल अपना एग्जाम देने गए हैं, चुपचाप से एग्जाम दीजिएगा। बहुत ही अच्छा पॉइंट टू पॉइंट बच्चे ने ज़्यादा आंसर देने की कोशिश किया है, कम वो सब आंसर को ज़्यादा उसने टारगेट किया जिसमें उसको लग रहा है कि एक्ट है, इंडियन एक्ट, इंडियन कौंसरी एक्ट, वो सब बच्चों ने ज़्यादा उसको समरी वे में, मतलब पैराग्राफ वे में लिखा है। बाकी बच्चे ने कोशिश किया है कि हम उसको पॉइंट टू पॉइंट ही कर दे। तो आप भी इस तरीक़ा से कुछ लिखने की कोशिश करिएगा कि आपको प्रॉब्लम ना हो। आई होप आप चीज़ों को समझ रहे होंगे। बाकी इतने अच्छे से बच्चे ने सारा अपना क्वेश्चंस को अटेम्प्ट किया है, आप भी एक भी क्वेश्चंस को छोड़िएगा मत, सारा क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करिएगा, ताकि आपको ये नहीं लगना चाहिए कि यार कहीं गलती हुआ होगा तो हमारा अटेम्प्ट के वजह से छूट गया। इसीलिए बोल रहा हूँ वेल प्रिपेयर होकर के आप सामने में घड़ी लेकर के बैठिएगा ताकि कोई प्रॉब्लम ना हो। टाइमिंग के साथ वन एंड हाफ आवर में आपको अपना ख़त्म कर लेना है लॉ, और वन आवर में आपको ख़त्म कर लेना है अपना बी सी आर, और हाफ आवर अपना रिवीजन को दीजिएगा, बहुत अच्छे से हो जाएगा। देखिए कितने अच्छे से बच्चे ने प्रेजेंट किया अपना क्वेश्चन पेपर को सॉल्यूशन के साथ, क्वेश्चन पेपर का सॉल्यूशन के साथ, क्वेश्चन नंबर वन का सी। और आप जहां से भी आप चाहो तो आराम से लिख सकते हो, कोई दिक्कत की बात नहीं है। ब्लैक पेन यूज़ करिए, कोई दिक्कत की बात नहीं है।
और बॉक्स बना बना के थोड़ा सा डिजाइनिंग करके अच्छा दिया है। अब वहाँ पर एकदम आर्टिस्ट मत बन जाइएगा, थोड़ा सा डिजाइनिंग का मतलब ये बॉक्स, ऐसे बॉक्स भी बना सकते हो ताकि Icai को अच्छा लगे, थोड़ा सा उसका एग्जामिनर को नीट एंड क्लीन लगे। सबसे बड़ा तो नीट एंड क्लीन रखिएगा तो अपने मार्क्स मिल जाएगा, और कोई दिक्कत की बात नहीं है। आंसर पे ध्यान दीजिएगा कि जो लिख रहे हैं वो पॉइंट टू पॉइंट आंसर है या नहीं। ज़्यादा राम कथा मत करिएगा, कुछ और डालिएगा कुछ और आंसर मिलेगा। इसीलिए बोल रहा हूँ बार बार कि राम कथा करने का कोशिश मत करिएगा। जो आंसर Icai चाहता है, जो उसको लगना चाहिए कि हाँ ये बुक का आंसर है, यही हम खोज रहे हैं, उसको मिल गया, वो मार्क्स दे देगा। देख सकते हैं बच्चा का थोड़ा सा भी कहीं कटा नहीं है, थोड़ा सा भी नहीं कटा है। अगर कहीं कटता तो Icai उसको काटता, जरूर काटता। आइए देखेंगे कहीं बच्चा कटा है कि नहीं मार्क्स। फिलहाल तो बच्चे ने एकदम इतने अच्छे से लिखा है कि उसको जहाँ उसको Icai ने पढ़ा, एग्जामिनर ने पढ़ा, उसको मार्क्स दिया, पढ़ा मार्क्स दिया, पढ़ा मार्क्स दिया, कोई कहीं कटने का जगह, जगह में दिखा ही नहीं। बहुत ही अच्छे ने बच्चे से रिप्रेजेंट किया। आइए देख सकते हैं क्वेश्चन थ्री सी, बच्चे ने एक्स्ट्रा पेज लिया, एक्स्ट्रा पेज के साथ बच्चे ने अपना क्वेश्चन पेपर को सॉल्यूशन को दिया है। एकदम बहुत अच्छे से, मज़ा आ गया देख करके। ऐसा पेपर आपको भी देना चाहिए, कोई प्रॉब्लम नहीं होगा, आराम से दीजिए एग्जामिनेशन को। लॉ के पेपर को मैं बार बार बोल रहा हूँ कि आप खुद से जितना पढ़ोगे, खुद से बैठ के जितना टाइम दोगे लॉ के पेपर को, उतना अच्छा, क्योंकि इसमें आपको इंग्लिश अपना अच्छा रखना पड़ता है। इंग्लिश जितना अच्छा लिखिएगा उतना अच्छा आपको मार्क्स मिलेगा। जो तो लिख करके मत आइए, ये ग्रेजुएशन एग्जाम नहीं है कि कुछ भी लिख दिया और पास हो जाएगा, ये सीए एग्जामिनेशन है, फेल कर देगा। इसलिए बोल रहा हूँ लॉ और मैथ्स यही दो पेपर है जो बच्चों को अधिकतर फेल करता है। जो भी बच्चों ने आंसर लिखा है एकदम नीट एंड क्लीन और पॉइंट टू पॉइंट आंसर लिखा है, कुछ एक्स्ट्रा नहीं लिखा। देख सकते हैं अगर वो एक्स्ट्रा लिखता तो Icai जो आंसर पेपर है वहाँ पर उसको लाइन अंडर मार्क कर देता और फिर काटता। लेकिन Icai का आपको कॉपी चेक करने का तरीका मैं आपको कहीं भी ऊपर दिखा कि उसने कोई लाइन दिया है और फिर उसके बाद कॉपी काटा है, कहीं नहीं। एकदम बच्चे को मार्क्स दिया है जो उसका हकदार है। एकदम देखिए बच्चे ने कितने अच्छे से प्रेजेंट किया डायग्राम बना करके। आप भी ऐसे ही कुछ अगर आता है एग्जामिनेशन में तो ऐसे ही प्रेजेंट करने का कोशिश करिएगा। आई होप आपको ये वीडियो जान करके अच्छी लगी होगी और समझ में आ गई होगी कि एग्जामिनेशन को कैसे प्रेजेंट करना है, कैसे लिखना है, कैसे एक टॉपर लिखता है तो उसको अपना मार्क्स मिलता है। चलिए मिलते हैं अपने किसी नेक्स्ट वीडियो के साथ। जैसे ही कोई अपडेट आएगी, कोई नया चीज़ आएगा तो आपके साथ मिलते हैं। Thank you for watching. For more update channel पर नए तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। जो नेक्स्ट एग्जामिनेशन होगा उस पर बात करेंगे। बाकी एग्जामिनेशन दे करके आइए, अच्छा जाएगा। All the best, thank you everyone.